हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है हमारे चैनल पे और आज के वीडियो में हम बात करेंगे how to watch Insidious movies in order. आप में से कई सारे लोगों को ऑलरेडी पता चल ही चुका होगा कि Insidious के The Red Door नाम की जो अपकमिंग फिल्म है उसका ट्रेलर आ चुका है और उसका ट्रेलर देखने के बाद कई सारे लोगों के अंदर एक्साइटमेंट जगी है कि भाई ये फिल्म जाके थिएटर में देखनी चाहिए। लेकिन आप में से कईयों को ये चीज़ नहीं पता होगी कि ये फिल्म का पहला पार्ट नहीं है, इसकी कई सारी फिल्में ऑलरेडी आई है। तो वो फिल्में आपको कौन से सीक्वेंस में देखनी चाहिए, आइए इसी बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। देखिए, ये वीडियो बनाने का पीछे मेरा मकसद क्या है ये जान लीजिए। बहुत सारे आर्टिकल्स और वीडियोस आपको ये कहती हुई नजर आएंगी कि Insidious का जो पहली फिल्म है वो आप पहले ना देखिए, आप पहले Insidious का चैप्टर थ्री देखिए, क्योंकि Insidious का चैप्टर थ्री है वो सारी Insidious फिल्मों का प्रीक्वल है। तो वो आप देखोगे तो आपको टोटल यूनिवर्स है उसकी स्टार्ट कहाँ से हुई थी वो समझ में आ जाएगी। लेकिन मेरे से आप पूछोगे तो आप ऐसा कतई मत कीजिए। उसका रीजन क्या है वो रीजन बताते बताते मैं आपको कौन सा सीक्वेंस में देखना चाहिए वो भी बताऊंगा। तो Insidious की सबसे पहली फिल्म आपको देखनी चाहिए दो हज़ार दस में रिलीज हुई Insidious. इस फिल्म की कहानी कुछ इस तरह से है कि एक कपल रहता है मैरिड, जिनका एक छोटा बच्चा है और वो एक दिन कोमा में चला जाता है। कोमा में चले जाने के बाद उनको समझ नहीं आता है कि उनका बेटा क्यों कोमा में चला गया है। वो कुछ महीने उसको हॉस्पिटल में रखते हैं, फिर वापस घर पे लेके आते हैं और घर पे लेके आने के बाद भी उनका बेटा जो है वो कोमा से बाहर नहीं आता और फिर घर में कुछ पैरानॉर्मल एक्टिविटीज घटने लगती है। अभी ये प्लॉट सुन के आपको ऐसा लगेगा कि यार ये तो हर दूसरी हॉरर फिल्म की कहानी होती है, तो इसमें नया क्या है? भाई इसमें नया पार्ट ये रहता है कि इसमें ये जो बेटा है उसकी आत्मा जो है वो अपने शरीर को छोड़ के बाहर चली जाती है और उसकी जगह पे एक बुरी आत्मा प्रवेश कर लेती है। और ऐसे में होता यह है कि वो बेटा जो है उसकी जो आत्मा है वो उस आत्मा से लड़ रही है कि भाई मुझे अंदर आने दो, लेकिन वो आत्मा उसे आने नहीं दे रही है। इस फिल्म में कई सारे ट्विस्ट एंड टर्न्स आते हैं और जब वो ट्विस्ट एंड टर्न्स आना स्टार्ट होता है ना, उसके बाद आप कुर्सी से उठोगे नहीं। मतलब ये फिल्म हॉरर जरूर है, लेकिन हॉरर के साथ साथ जिनको मिस्ट्री, थ्रिलर एंड सस्पेंस वाली फिल्में पसंद आती है उनको भी ये फिल्म बहुत ज्यादा पसंद आई, क्योंकि इसमें जो ट्विस्ट एंड टर्न्स है ना वो जैसे जैसे आपके सामने आएंगे आपको फिल्म देखने में बहुत ज्यादा मजा आएगा। अब देखिए, अगर आपने चैप्टर थ्री पहले देखी होगी तो आपको आगे क्या घटने वाला है उसका थोड़ा बहुत अंदाजा स्टार्टिंग से ही आ जाएगा, इसलिए चैप्टर थ्री आपको फर्स्ट नहीं देखनी है। इसके बाद सेकंड नंबर पे आपको देखनी है Insidious चैप्टर टू। अब देखिए, इसकी कहानी में अगर आपके सामने कुछ रिवील करना चाहो तो क्या होगा ना, Insidious पार्ट वन के जो कई सारे हिस्से हैं वो आपको रिवील हो जाएंगे। तो मैं आपको ये बताना नहीं चाहूंगा, आप ये फिल्म खाली एक ध्यान रखना, वन पार्ट देखने के तुरंत बाद देखना, क्योंकि जहां पे वन खत्म होती है वहीं से सेकंड शुरू होती है और फर्स्ट फिल्म को जैसा एक सीक्वल होना चाहिए था वैसा ये सीक्वल है। अब ये फिल्म देखने के बाद आपको देखनी है Insidious चैप्टर थ्री। अभी Insidious चैप्टर थ्री में पैट्रिक विल्सन और रोज बर्न जो पहली दो फिल्मों के मेन लीड थे वो आपको बिल्कुल नजर नहीं आएंगी। अब Insidious चैप्टर थ्री की जो कहानी है वो Insidious चैप्टर वन के भी तीन साल पुरानी है और इस कहानी का फोकस जो है वो पैट्रिक विल्सन और रोज बर्न ने जो कैरेक्टर प्ले किए जोश एंड रेनाई, उनके ऊपर या उनके बच्चे के ऊपर नहीं है।
बल्कि फर्स्ट पार्ट में जो भूत भगाने वाली औरत आई थी, जिसके कैरेक्टर का नाम एलाइज रेनर रहता है, उसकी कहानी को दर्शाती है और इस कहानी की मेन लीड ही रहती है एलाइज, और उसका जो पूरा पोर्शन है वो आपको इस फिल्म में देखने को मिलेगा और कैसे वो इस सब यूनिवर्स से कनेक्टेड है वो आपको इस फिल्म में प्रॉपरली पता चलेगा। लेकिन जब इस फिल्म की एंडिंग होती है तब हमें पता चलता है कि ये फिल्म जो है वो डायरेक्टली फर्स्ट पार्ट से भी कनेक्टेड नहीं है, इसके बीच में भी कुछ चीजें घटी हुई है, ये हमें पता चलता है। और उसके बाद फोर्थ नंबर पे आपको फिल्म देखनी है Insidious द लास्ट की। अब ये कहानी जो है वो जहां पे Insidious चैप्टर थ्री की कहानी खत्म होती है वहीं से स्टार्ट होती है, और ये कहानी जो है वो एग्जैक्टली Insidious वन और Insidious चैप्टर थ्री को जोड़ने का काम करती है। और यहाँ पे लीन शे यानी जो एलाइज रेनर है उसकी कहानी जो है वो प्रॉपरली उसकी पास्ट की भी पूरी कहानी पता चलती है जब वो एक बच्ची रहती है, और वहां से लेके अभी तक वो कैसे वो इन सारी चीजों से जुड़ जाती है और कैसा उसका पास्ट रहा होता है, कैसा उसका चाइल्डहुड रहा होता है, वो सब आपको इस फिल्म में पता चल जाएगा। अभी इसके बाद हालांकि Insidious वालों का एक इरादा था कि एक और एक हॉरर फिल्मों की फ्रेंचाइज चली आ रही है जिसके प्रोड्यूसर भी जेसन ब्लूम ही है, जिन्होंने Insidious के चारों पार्ट प्रोड्यूस किए हैं। उस फिल्म का नाम है sinister, उसके साथ इसको अटैच करने का सोच रहे थे, लेकिन आगे जाके वो प्लान कैंसिल हुआ। लेकिन अगर आप हॉरर फिल्मों के वाकई में बहुत बड़े फैन हो तो आप ये sinister फिल्म जरूर से देखना। इसकी कहानी जो है वो आपको थोड़ी डिसअपॉइंट कर सकती है, लेकिन इसके अंदर जो हॉरर सीक्वेंसेस है, हॉरर सीन्स है, वो जबरदस्त है। 2020 की एक स्टडी के अनुसार sinister जो फिल्म है वो अब तक की मोस्ट स्केरियस्ट फिल्म मानी जाती है। तो आप इस फिल्म को भी जरूर से देखिए। अभी इसका देखने का रीजन ये है कि आगे जाके इसका Insidious के साथ कनेक्शन हो सकता है। और इस फिल्म की खासियत बात बताता हूँ, ये सिर्फ थ्री मिलियन डॉलर्स में बनी हुई फिल्म है। जब यहाँ पे तीन सौ तीन सौ मिलियन डॉलर्स में फिल्में बन रही है, तब ये सिर्फ तीन मिलियन डॉलर्स में फिल्म बनाए और ये फिल्म ने उस वक्त 87 मिलियन डॉलर्स का बिजनेस किया था। तो इसको भी आप जरूर से देखना। और ये फिल्म पसंद आएगी तो इसका सीक्वल आया था sinister टू, वो भी देखिए। अब ये फिल्म है फिलहाल जो Insidious फिल्में चल रही है उसके साथ कनेक्टेड नहीं है, इन फ्यूचर हो सकती है। और इसके बाद जो अभी हाल फिलहाल में रिलीज होने वाली है Insidious The Red Door, वो आपको देखनी पड़ेगी। तो बस गाइस आज के वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पे फर्स्ट टाइम है चैनल को सब्सक्राइब करना। अब मिलते हैं और एक ऐसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।